पुश्कर सिंग्धामी उत्राखन के मुख्यमंत्री एक ऐसे नेता जो जनता के बीच रहकर जनता के हित में काम करते हैं वो अपने सादा सरल जीवन के लिए ही जाने जाते ही। कारशेली उनकी ऐसी है कि अपने प्रदेश का हर हाल में विकास चाहते हैं और तो और जनता को भी समझाना चाहते हैं कि सिर्फ बीजेपी राज या फिर मोदी राज में ही उत्तराखन का भला हो सकता है। तभी तो डबल इंजिन सरकार को सीम धामी ने काफी गंभीरता से लिया है। मोदी सरकार की सभी उड़नाओं को एक अच्छे स्तर पर सीम धामी ने लागू करने का प्रयास किया है। और अब बात जब जोर शोर से UCC की हो रही है तो फिर पुशकर सिंग धामी कहां पीछे रहने वाले थे पहुच गए सुमवार रात को ग्रिहमंत्री अमित्शाह से मुलाकात करने। जी, जानकारी के मुताबिक अमित्शाह के आवास पर उत्राखन में समान नागरिक सहिता को लेकर एहम बैठक हुई है। सुत्रों की माने तो इस बैठक में ग्रिहमंत्री अमित्शाह और सीम धामी के अलावा उत्राखन UCC ड्राफ्टिंग कमिटी के अध्याक्ष जस्टिस रंजना देशाह भी मौजूद रही। सभी ने मिलकर UCC पर बात की हलांकि बैठक से निकला क्या वो अभी बता पाना मुश्किल है। सरकार ने एक एक्सपर्ट कमिटी भी बनाई थी। समस्या हैं इसी के साथ जमीन और फैमिली को लेकर अलग-अलग कानून है। रावत ने दावा किया था कि कई मंदिरों में दलित और महिलाओं का जाना मना है। UCC में इस पर भी विचार किया जाना चाहिए। पूर्वसियाम रावत ने आरोप लगाया था कि बीजेपी सिर्फ मुस्लिम एजंडे के तहत यूसीसी को लाना चाहती है। अब विपक्ष चाहे कुछ भी कहे। मोधी सरकार ने UCC को लागू करना तै कर लिया है। क्योंकि यूनिफॉर्म सिवल कोड का सीधा अर्थ एक देश एक कानून है। देश में भी शादी, तलाक, गोद लेने के नियम, उत्राधिकारी, संपत्यों से जुड़े मामलों के लिए भी सभी धर्मों में अलग-अलग कानून है। समान नागरिक सहिता आती है, तो फिर सभी धर्मों के लिए एक ही कानून होगा, फिर चाहे वो किसी भी धर्म या जाती का ही क्यों ना। पिर सूत्रों का ये भी कहना है कि जो ड्राफ्ट बना कर तयार किया गया था, इस द्राफ्ट में शादी से लेकर तलाक और बच्चा गोद लेने से लेकर और लिविन तक के मुद्धों को शामिल किया गया है। सूत्रों का तो ये भी कहना है कि इस राफ्ट के अनुसार शादी का रजिस्ट्रेशन अनिवारे होगा, हलाला और इद्दत पर रोक लगेगी और लिवन रिलेशनशिप का ब्यौराथ जरूरी होगा। इस राफ्ट में जिनसंख्या नियंटरन को लेकर भी बाते शामिल की गई हैं। दरसल उत्तरा खर्ण में अब लिवन में रहने के लिए डेक्लिरेशन देना जरूरी होता है। इसकी जानकारी माता-पिता को भी दी जाएगी। इसके लावा शादी के लिए लड़कियों की सीमा बढ़ाई जाएगी। शादी का हर हाल में रेजिस्ट्रेशन जरूर किया जाएगा। अगर कपल ने रेजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो इसे सरकारी योजनाओ का लाब नहीं मिल पाएगा। इसके लावा पॉलिग्यामी या बहु विवाह पर भी रोक लगाई जा इन सुझावों को ड्राफ्ट में शामिल किया गया है। सेवा निवरित जस्टिस रंजना प्रकाश देशाई ने बताया कि ड्राफ्ट कमिटी मरने के बाद इस मामले पर 2,31,000 सुझावाई हैं। 20,000 लोगों से तो इस मुद्दे पर मौखेक रूप से बाचीत की गई अब देखना दिल्चिस पोगा कि सुमवार को आधी रात को पुषकर सिंधामी ने जो ग्रहमंत्री अमिच्छाह के साथ बैचक की है उसका क्या निश्कर्ष निकल कर सामने आता है। वैसे उत्राकर में UCC को लेकर आपका क्या कहना है। और जो ग्रहमंत्री अमिच्छाह स देश में एक टेंप्रेट सावित होगा। देखे सभी विद्वान लोग, UCC कमेटी, सारे बीदी से जुड़े हुए लोग, विशेशग और कमेटी की जो अध्यक्ष हैं, रंजना परकास देसाई जी, सेवान इबृत नायधिस, उनके साथ ही लोग, सभी ने बहुत लोग उन्हों से भी बात की है, उनके बिचार के बाद उन्होंने संकलन कर रहे हैं, और वो संकलन उन्होंने पूरा किया है, वो पूरा करने के बाद ड्राफ्ट बनाएंगे, और वो ड्राफ्ट हमको मिलेगा, उत्राखंड का जो ड्राफ्ट है, क्या वो देश में जो यूसी सी लगू होने वाली है वो उत्राखंड के ट्राफ्ट को फॉलो करेगा अभी उत्राखंड के हिसाब से उन्होंने बनाया है और मैं समस्ता हूं कि पहला राज्य उत्राखंड है जहां इस प्रकार से हो रहा है इसलिए सभी पहलों को ध्यान में रखा होगा उन्हों